आज इस वीडियो में बात हम लोग करेंगे इंग्लिश 100 marks Bihar board 12th class की, और बात करेंगे इस वीडियो में लिटरेचर की। आपको मालूम है कि लिटरेचर में आपको तीन भाग पढ़ना है, पहला आपका प्रोज, दूसरा पोएम और तीसरा स्टोरी ऑफ इंग्लिश। तो देखिए, जो प्रोज सेक्शन का मैंने लेखक का नाम, उनकी जन्म मृत्यु, कौन सा चैप्टर आपका एसे स्पीच है, वो मैंने वीडियो अपलोड कर दिया है। आप प्लेलिस्ट में जाकर के ज़रूर देख लीजिएगा, क्योंकि बात टेन marks की है और आज का वीडियो भी आपको टेन marks ज़रूर दिला देगा। तो आप इस वीडियो को भी ज़रूर अंत तक देखिएगा और एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझने का प्रयास कीजिएगा, क्योंकि जो मैं पॉइंट्स आपको इस वीडियो में बताऊंगा आपके एग्जामिनेशन हॉल में जो क्वेश्चन पेपर होंगे बिल्कुल आपको मिलेंगे। तो चलिए एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझिएगा। तो देखिए, सबसे पहले आपको टेन चैप्टर्स जो है वो पोएम में पढ़ना है आपको। कितना पार्ट? दस पार्ट। और एक छोटी सी जानकारी मैं आपको दे दूं कि जो कविता है उसके जो फादर बोला जाएगा किनको? जेफ्री चौसर को। ठीक है, ये छोटी सी एक जानकारी थी, आपको पहले से भी मालूम है कि फादर ऑफ पोएम किसको कहा जाता है? जेफ्री चौसर को। तो चलिए, आपको कितना चैप्टर पढ़ना है? टेन चैप्टर पढ़ना है पोएम में। तो चलिए, पहला चैप्टर आपका क्या है? Sweetest love I do not go. कवि कौन है? जॉन डॉन। कहाँ के? British poet. एक एक पॉइंट को मेरे भाई बढ़िया से समझिएगा। Sweetest love I do not go, John Donne कवि का नाम, कहाँ के? British poet. जन्म की बात करें तो पंद्रह सौ बहत्तर में जन्म, सोलह सौ इकतीस में मृत्यु। दो पॉइंट और ध्यान दीजिएगा। पहला चैप्टर आपका लिरिक है, लिरिक मीन्स गीत, और जॉन डॉन को मेटाफिजिकल पोएट कहा जाता है। इतना पॉइंट्स अगर आप एक एक चैप्टर से समझ लेते हैं तो आपको अच्छे marks आएंगे। तो पहला आपका हो गया sweetest love I do not go, कवि का नाम जॉन डॉन, कहाँ के थे? British poet. जन्म पंद्रह सौ बहत्तर, मृत्यु सोलह सौ इकतीस। Sweetest love I do not go क्या है? एक लिरिक है, और जॉन डॉन को कौन सा कवि? Metaphysical poet. बात करते हैं दूसरे चैप्टर की, सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, कवि का नाम वोल्ट विटमैन। कवि का नाम वोल्ट विटमैन, कहाँ के थे? American poet. अठारह सौ उन्नीस में जन्म, अठारह सौ बानवे में इनकी मृत्यु। ये भी चैप्टर क्या है आपका? लिरिक है, और वोल्ट विटमैन को पीपल्स पोएट भी कहा जाता है। बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एक एक पॉइंट को आप अच्छी तरह से समझिएगा। तो सॉन्ग ऑफ माई सेल्फ, कवि का नाम वोल्ट विटमैन, अमेरिकन पोएट, जन्म कब? अठारह सौ उन्नीस, मृत्यु अठारह सौ बानवे।
दूसरा चैप्टर भी आपका क्या है? लिरिक है। और पीपल्स पोएट के नाम से किन्हें जाना जाता है? वॉल्ट विटमैन को। बात करें तीसरा चैप्टर की, now the leaves are falling fast, कवि का नाम W H Auden, England American poet. चूंकि इंग्लैंड में जन्म हुआ, अमेरिका में जाकर बस गए, इसलिए इनको इंग्लैंड अमेरिकन पोएट। जन्म कब? 1907, मृत्यु 1973। ये भी एक लिरिक है। यानी कि सर आपका लेसन 1, लेसन 2, लेसन 3 एक लिरिक है। ठीक, बात करें लेसन 4 की, टू ऑटम, जॉन कीट्स, कवि का नाम, ब्रिटिश पोएट। कहाँ के थे? British poet. जन्म मृत्यु की बात कर लेते हैं। 1795 में जन्म, 1821 में मृत्यु। और क्या है? एक एन ओड है। ओड that means गीत। रोमांटिक पोएट, बेहद इंपॉर्टेंट पॉइंट। रोमांटिक पोएट के नाम से मशहूर कौन है? John Keats. देखिए जॉन कीट्स रोमांटिक पोएट। पांचवा चैप्टर एन एपिथेप, एक मकबरा, कवि के नाम Walter de la Mare, British poet. जन्म की बात करें 1873, मृत्यु 1956। शॉर्ट पोएम है, इनको चिल्ड्रेन पोएट कहा जाता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लीजिएगा। पांचवा चैप्टर वाल्टर डेला मेयर, जो कवि है इनको कौन सा पोएट? Children poet. बात करें सिक्स चैप्टर की, the soldier, सैनिक की, रूपर्ट ब्रुक कवि का नाम, इनको वॉर पोएट के नाम से जाना जाता है। War poet Rupert Brooke British poet थे। जन्म की बात करें 1887, मृत्यु 1915। और the soldier क्या है? एक सॉनेट है। सॉनेट का अर्थ क्या होता है? 14 पंक्तियों की कविता। The soldier Rupert Brooke war poet, British poet थे। और जन्म इनका 1887, मृत्यु 1915। सॉनेट 14 पंक्तियों की कविता। सॉनेट भी याद रखिएगा, 14 पंक्तियों की कविता। Lesson 7 Macavity the mystery cat, कवि का नाम T S Eliot, British poet. जन्म 1888, मृत्यु 1965। और क्या एक ह्यूमरस है आपका ये पोएम, एक अनोखा पोएम। कौन सा चैप्टर? 7 चैप्टर। बात करें 8 लेसन की, फायर हाइम, केकियन दारूवाला, कवि का नाम इंडियन पोएट। जन्म इनका 1937, मृत्यु अभी नहीं हुआ है। और ये पोएम क्या है? एक शॉर्ट स्टोरी पोएम है। Lesson 9 snake, D H Lawrence, कहाँ के? ब्रिटिश पोएट। जन्म की बात करें 1895, मृत्यु 1930। यह एक पोएम है। दसवां चैप्टर आपका है कि माई ग्रैंड मदर्स हाउस, कवि का नाम कमला दास, इंडियन पोएट। जन्म 1934, मृत्यु 2009। और ये चैप्टर आपका क्या है? एक लिरिक है। तो इसमें देखिए लिरिक की संख्या ज़्यादा है। लेसन 1, 2, 3 और 10 क्या है? लिरिक है। तो इसे आप एक कॉपी में अलग कर लीजिएगा लिरिक का। तो देखिए फिर से एक बार रिपीट कर लेते हैं।
पहला चैप्टर आपका sweetest love I do not go, कवि का नाम जॉन डॉन, कहाँ के थे, किस, तो ब्रिटिश पोएट, जन्म पंद्रह सौ बहत्तर, मृत्यु सोलह सौ इकतीस। Sweetest love I do not go क्या है, एक लिरिक है। जॉन डॉन मेटाफिजिकल पोएट के नाम से मशहूर है, यानी कि आध्यात्मिक कवि के नाम से मशहूर है जॉन डॉन। दूसरा चैप्टर की बात करें सॉन्ग ऑफ my self, कवि का नाम वॉल्ट विटमैन, अमेरिकन पोएट थे, 1819 में जन्म, अठारह सौ बानवे में मृत्यु। यह पोएम भी एक लिरिक है और पीपल्स पोएट के नाम से वॉल्ट विटमैन मशहूर हैं। तीसरा चैप्टर की बात करें तो now the leaves are falling fast, कवि का नाम W H Auden, England American poet, जन्म 1907, मृत्यु 1973। ये पोएम क्या है, एक लिरिक है। लेसन फोर टू ऑटम, कवि का नाम जॉन कीट्स, ब्रिटिश पोएट, जन्म की बात करें सत्रह सौ पंचानवे में इनका जन्म, 1821 में मृत्यु। क्या है ये पोएम, एन ओड है, ओड that means गीत। रोमांटिक पोएट, रोमांटिक पोएट के नाम से मशहूर कौन है, John Keats, romantic poet John Keats. Lesson five an epitaph, एक मकबरा, कवि का नाम Walter de la Mare, British poet, जन्म अठारह सौ तिहत्तर, मृत्यु उन्नीस सौ छप्पन, शॉर्ट पोएम, और इनको चिल्ड्रन पोएट के नाम से मशहूर है वाल्टर डेला मेयर। एक एक पॉइंट को बढ़िया से समझिएगा। चिल्ड्रन पोएट के नाम से कौन मशहूर है, Walter de la Mare, children poet Walter de la Mare. Lesson six the soldier, सैनिक, रूपर्ट ब्रुक, कवि का नाम ब्रिटिश पोएट, वॉर पोएट के नाम से मशहूर है रूपर्ट ब्रुक, वॉर पोएट युद्ध कवि के नाम से मशहूर है रूपर्ट ब्रुक। जन्म की बात करें अठारह सौ सतासी में इनका जन्म, 1915 में मृत्यु। और यह पोएम एक सॉनेट है, सॉनेट का भी अर्थ याद रखिएगा, चौदह पंक्तियों की कविता, चौदह पंक्तियों की कविता sonnet. Lesson seven Macavity the mystery cat, कवि का नाम T S Eliot, British poet. जन्म की बात करें तो अठारह सौ अट्ठासी में जन्म, उन्नीस सौ पैंसठ में मृत्यु। ह्यूमरस पोएम है, यानी कि अनोखा पोएम, आपने जरूर पढ़ा होगा। लेसन एट फायर हाइम, केकियन दारूवाला, कवि का नाम इंडियन पोएट। जन्म की बात करें तो उन्नीस सौ सैंतीस में जन्म, मृत्यु अभी नहीं हुआ, एक शॉर्ट स्टोरी पोएम है। लेसन नाइन स्नेक, कवि का नाम D H Lawrence, British poet, जन्म अठारह सौ पंचानवे, मृत्यु उन्नीस सौ तीस। यह एक क्या है, पोएम है। और last chapter ten my grandmother's house, Kamala Das कवि का नाम इंडियन पोएट, जन्म उन्नीस सौ चौंतीस इनका हुआ और मृत्यु दो हज़ार नौ। यह पोएम एक लिरिक है। तो ये आपका हो गया पोएम सेक्शन। इसे आप अच्छी तरह से कॉपी में नोट कर लीजिएगा। और बात टेन मार्क्स की है और टेन मार्क्स तो आपके बिल्कुल आएंगे, क्योंकि आपको ये जो पॉइंट्स है आपको दिला ही देंगे। आप इसकी तैयारी अच्छी तरह से कर लीजिएगा और जब भी समय मिले तो दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। ठीक है, ओके, धन्यवाद।